हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको IndusInd bank में अपना जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करने का प्रोसेस बताने वाला हूं। इसके अलावा अगर आप IndusInd bank में अपने लिए एक saving account ओपन करते हैं तो आपको इस अकाउंट के अंदर क्या क्या फैसिलिटी बैंक की तरफ से प्रोवाइड की जाती है, इसके अलावा क्या क्या चार्जेज आपसे बैंक लेता है, इस अकाउंट को ओपन करने के लिए क्या eligibility criteria है, इन सब चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। तो आइए अब मैं आपको बता देता हूँ इस अकाउंट की क्या क्या स्पेसिफिकेशंस हैं। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इस अकाउंट को ओपन करने का जो प्रोसेस है वो कैसा होने वाला है। सो आइए अपने इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अभी हम जिस अकाउंट की बात कर रहे हैं ये है IndusInd bank की तरफ से आने वाला इंडस डिलाइट saving account. ये एक जीरो बैलेंस saving account है, यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, यहाँ पर हाईलाइट किया गया है। सबसे पहले हम इस अकाउंट की यहाँ पर जान लेते हैं Features क्या क्या हैं, यानी कि अगर आप अकाउंट ओपन करेंगे तो क्या क्या बैंक की तरफ से आपको फैसिलिटी दी जाएगी। तो सबसे पहले इसमें आपको सिक्स एक्स रिवार्ड दिया जाता है आपके डेबिट कार्ड के स्पेंड पर, यानी कि जब भी आप शॉपिंग करेंगे आपको छः गुना तक का यहाँ पर रिवार्ड देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर नीचे में डिटेल में इसके बारे में दिया गया है, जैसे कि यहाँ पर आपको पाँच परसेंट का कैशबैक मिलेगा अगर आप अमेजोन से शॉपिंग करते हैं एंड वहाँ पर पेमेंट करते हैं IndusInd bank के डेबिट कार्ड से, तो यहाँ पर आप चाहें तो डिटेल में इंफॉर्मेशन जान सकते हैं। इसके अलावा आप ट्वेंटी परसेंट की छूट पा सकते हैं स्विगी एंड बिग बास्केट जैसे प्लेटफॉर्म्स पर। इसके अलावा आपको सिक्स एक्स का जो रिवार्ड पॉइंट मिलता है इसके कुछ कंडीशन भी होंगे, तो यहाँ पर आप डिटेल में आकर पढ़ सकते हैं। अभी मैं आपको सिर्फ इसके बेनिफिट्स फीचर बता देता हूँ। इसमें आपको फ्री में मूवी की टिकट्स भी मिलेंगी, जो कि वन बाई करेंगे तो वन इसके साथ फ्री मिल जाएगा, जो कि टू फिफ्टी रुपीज़ का ये आपको टिकट्स एक तरफ से कहीं फ्री में मिल जाएगा। फिफ्टी परसेंट ऑफ आपको मिल जाएंगे अगर आप इनके सेलेक्टेड रेस्टोरेंट पर जाते हैं तो वहाँ पर डाइनिंग बेनिफिट का आप फ़ायदा ले सकते हैं और वहाँ पर पंद्रह परसेंट की छूट आप ले सकते हैं। इसके अलावा जो भी आपको डेबिट कार्ड मिलेगा उस पर आपको थर्टी फाइव पॉइंट फाइव लाख यानी कि अप्रॉक्स समझिए पैंतीस लाख तक का आपको इस पर इंश्योरेंस मिल जाता है, यानी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लिमिट होती है और आपको ये बेनिफिट्स IndusInd bank प्रोवाइड करा रहा है। इन सभी चीज़ों के अलावा यहाँ पर बैंक आपको वीडियो चैट की फैसिलिटी देता है, यानी कि यहाँ पर इनकी ऐप आती है या फिर आप वेबसाइट से भी काम कर सकते हैं, जिसके थ्रू अगर आपका IndusInd bank में अकाउंट ओपन हो जाता है और आपको उस अकाउंट से रिलेटेड कुछ भी इन्फॉर्मेशन चाहिए या फिर कोई चार्ज कट गया है, जानना है कि किस रिगार्डिंग चार्ज कटा है, फिर कुछ भी आपका क्यूरी है, तो आप डायरेक्ट IndusInd bank का जो भी आपका ब्रांच है वहाँ पर कॉल कर सकते हैं एंड वहाँ पर इसके बारे में इन्फॉर्मेशन आपको बता दिया जाएगा, जो भी आपकी प्रॉब्लम होगी उसका सोल्यूशन दे दिया जाएगा। इसकी प्ले स्टोर पर ऐप भी आती है और वेबसाइट से भी आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको नेट बैंकिंग, मोबाइल बैंकिंग की फैसिलिटी मिल जाती है, व्हाट्सएप बैंकिंग फैसिलिटी का यूज कर सकते हैं, फेसबुक पर भी इनकी सर्विसेज अवेलेबल है। इसके अलावा यहाँ पर जो भी आप अकाउंट नंबर चाहें वो अपनी खुद की चॉइस से रख सकते हैं। IndusInd bank ही एक इंडिया में बैंक है जो आपकी अपने से यहाँ पर अकाउंट नंबर चूज करने की फैसिलिटी प्रोवाइड करता है, जो कि सिर्फ शुरू में आपका फिफ्टीन एक डिजिट लग जाता है। इसके अलावा यहाँ पर आपको जो इसकी मोबाइल बैंकिंग ऐप होती है उससे आप बिल्स पे कर सकते हैं, शॉपिंग कर सकते हैं, कैब बुक कर सकते हैं, फूड ऑर्डर कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ों को कर सकते हैं। तो ये सारी फैसिलिटी आपको मिल जाती है। इसके अलावा यूपीआई की फैसिलिटी भी मिलती है, आप गूगल पे, फ़ोन पे का इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड आपको इस अकाउंट के अंदर चेकबुक की फैसिलिटी भी मिल जाती है, उसके लिए आपको नेट बैंकिंग या फिर मोबाइल बैंकिंग से ऑर्डर करना पड़ेगा एंड अकाउंट ओपन कर लेंगे, उसके 20 दिनों के अंदर आपका जो डेबिट कार्ड है ये डिलीवर कर दिया जाएगा आपके कम्युनिकेशन एड्रेस पर। इसके अलावा अगर हम इंटरेस्ट रेट की बात कर ले तो अगर आप up to one lakh rupees balance रखिएगा तो आपको फोर परसेंट पर एनम के हिसाब से बैंक आपको इंटरेस्ट रेट प्रोवाइड कर देगी, जो कि बढ़िया है। अदर बैंक आपको इतना नहीं देते हैं saving account पर इंटरेस्ट रेट, जो कि अप टू वन लाख रुपीज़ आप बैलेंस रखेंगे और आप वन करोड़ से लेकर के यहाँ पर हंड्रेड करोड़ के बीच में रखेंगे तो आपको सिक्स परसेंट का आपको annually interest rate bank provide कर देगा। एंड कुछ एक्स्ट्रा Features की बात कर ले तो ये जो बैंक है आपको क्रेडिट कार्ड की फैसिलिटी भी देता है। अगर आपका अच्छा सिबिल स्कोर है तो आप क्रेडिट कार्ड के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप लोन में इंटरेस्ट रखते हो तो उन सभी चीज़ों की फैसिलिटी भी बैंक आपको प्रोवाइड कर देता है। तो ये सारी हो गई इस अकाउंट की कंप्लीट Features बेनिफिट्स जो मैंने आपको बता दिया। अब हम बात करते हैं इसकी Eligibility criteria के बारे में कि इस अकाउंट को ओपन करने के लिए हमारी जो मिनिमम एज होनी चाहिए क्या होनी चाहिए। तो आपका जो मिनिमम एज है 18 इयर्स होना चाहिए। 18 इयर्स से अगर आपकी एज अधिक है तो आप इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। इसके अलावा आपके पास आधार कार्ड में जो आपका मोबाइल नंबर है वो लिंक होना चाहिए। आपके पास एक फिजिकल कॉपी होनी चाहिए पैन कार्ड की और कैमरा की फैसिलिटी होनी चाहिए। आप मोबाइल से भी या फिर डेस्कटॉप से भी इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। ये सारी Eligibility criteria हो गई। अगर हम Fees & Charges की बात कर लें तो एक जो अकाउंट है बिल्कुल जीरो बैलेंस अकाउंट है, इसको और आपको कोई भी चार्ज नहीं पे करना होता है। लेकिन जब आप फर्स्ट टाइम अकाउंट ओपन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको minimum ten thousand rupees balance यहाँ पर इनिशियल फंडिंग डिपॉजिट करना पड़ेगा, जो कि बैंक की एक तरफ से कहीं रूल है। आपको टेन थाउजेंड इनिशियल डिपॉजिट कीजिए, आपका अकाउंट नंबर मिल जाएगा। उसके बाद से आप टेन थाउजेंड को निकाल सकते हैं और जीरो बैलेंस भी रख सकते हैं। इसमें जो आपको डेबिट कार्ड मिलता है, डेबिट कार्ड की जो फ़ी होती है वन टाइम फी आपको एनुअली पे करना होता है, जो कि 500 प्लस टैक्सेस होते हैं। टोटल मिलकर ये फाइव नाइन्टी रुपीज़ हो जाता है, जो कि आपको डेबिट कार्ड का एनुअल फ़ी देना होता है। अगर आपको ज़्यादा लग रहा है तो आप इसकी चाहें तो अदर डेबिट कार्ड को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। बहुत सारे इसके अंदर आपको डेबिट कार्ड मिल जाते हैं जो कि कम चार्जेज वाले भी अवेलेबल हैं।
तो ये सारी इस अकाउंट की कंप्लीट स्पेसिफिकेशंस हो गई। आइए अब मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे इस अकाउंट को ओपन करने का जो प्रोसेस होता है वो किस प्रकार से होता है। तो अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको ओपन योर अकाउंट नाउ के बटन पर सिंपली क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको अपनी टेन डिजिट की मोबाइल नंबर को फिल कर देना है एंड उसके बाद से यहाँ पर व्हाट्सअप बैंकिंग सर्विस के बारे में बताया जाता है। अगर इस पर टिक रहता है तो आप इसकी व्हाट्सअप बैंकिंग सर्विस को Subscribe कर रहे हैं। उसके बाद से आपको कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद से अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आता है। आपको अच्छे से समझ आ सके इसलिए मैंने एक पीडीएफ ही रेडी कर लिया है। तो यहाँ पर अब आपको अपनी जो भी मोबाइल नंबर दिया था उस पर ओटीपी आता है, ओटीपी फिल करके एंड इसको वेरीफाई कर दीजिए। उसके बाद से कुछ नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस प्रकार से आएगा, जिसमें कि अपनी आधार नंबर या फिर वर्चुअल आईडी नंबर किसी को भी एंटर कर सकते हैं, उसको फिल कर देना है। देन उसके नीचे आपको पैन नंबर फिल करना है। उसके बाद से नेक्स्ट कीजिएगा तो आपके जो भी रजिस्टर मोबाइल नंबर होगा, जो आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर होगा, उस पर ओटीपी आता है, तो उस ओटीपी को फिल कर दीजिए। अगर ओटीपी बाई चांस नहीं आता है तो रीसेंड ओटीपी पर भी क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद से एक टिक आउट मिलता है, इसको भी टिक कर दीजिए। एंड द नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। यहाँ पर आपकी पर्सनल डिटेल आ जाएगी एंड अप्लीकेंट की डिटेल में जो भी आपकी आधार कार्ड के बेसिस पर है वो सारी डिटेल आपकी शो कर दी जाएगी, जैसे कि सैल्यूटेशन अगर अपने से नहीं आती है तो आपको सैल्यूटेशन सेलेक्ट कर देना है। देन यहाँ पर आपको अपनी नेम शो हो जाएगी एंड आपकी जेंडर शो हो जाएगी, आपकी date of birth Aadhaar card के बेसिस पर आ जाएगी। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर शो करेगा, जो कि अभी मैंने ब्लर कर दिया है ताकि पर्सनल डिटेल की वजह से। उसके बाद से यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन आएंगे, डीबीटी से रिलेटेड है, यानी कि अगर आपको डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र गवर्नमेंट की तरफ से जो भी सब्सिडरी का रुपीज है अगर आपको इस अकाउंट के अंदर चाहिए तो सिंपली आपको जो सेकंड वाला टिक मिल रहा है इस पर क्लिक कर देना है। अगर आपको इस अकाउंट के अंदर नहीं चाहिए तो do not wish receive DBT benefits जो फर्स्ट में आपको टिक आउट मिल रहा है इस पर टिक कर देना है। देन यहाँ पर आपको टिक आउट मिल रहा है, इसको टिक कर दीजिए एंड सेव एंड कंटिन्यू का बटन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद से अब आपके सामने पांच इंटरफेस आ जाएंगे, देख सकते हैं। पांचों को जब हम कंप्लीट कर लेंगे तो हमारा जो अकाउंट है ये ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहला जो स्टेप है डिटेल्स का है, जो कि इसमें से मैंने कुछ डिटेल फिल कर दिया था, इसलिए अब नॉमिनी डिटेल्स से शुरुआत हो रही है। अगर आपको इस अकाउंट के अंदर नॉमिनी देना है तो यहाँ पर आप इस पर टिक कर दीजिएगा एंड उसके बाद से अब नॉमिनी डिटेल में नॉमिनी की फुल नेम, नॉमिनी के अकाउंट होल्डर के साथ क्या रिलेशनशिप है ये बताना है, डेट ऑफ बर्थ नॉमिनी की दे देनी है। और पूछा जा रहा है कि जो भी आपको अकाउंट स्टेटमेंट मिलेगा उस पर अपने नॉमिनी के नेम को भी प्रिंट करवाना है, तो इस पर टिक करके एंड कंटिन्यू कर दीजिएगा। जैसे आप कर देंगे आपका नॉमिनी ऐड हो जाएगा आपके अकाउंट में। उसके बाद से अब आपको प्रोडक्ट सिलेक्शन करना है।
तो IndusInd bank के अंदर आपको दो टाइप के जनरली saving account मिलेंगे, जिसको कि आप ऑनलाइन ओपन कर सकते हैं। ब्रांच से आप बहुत टाइप के saving account open कर सकते हैं, बट ऑनलाइन ओपन करना हो तो दो मिलते हैं, जिसमें कि सबसे पहला है जिसमें कि आपको बीस हज़ार rupees monthly average balance maintain करनी है, एंड एक दूसरा है जिसमें कि आपको दस हज़ार rupees monthly average balance maintain करनी पड़ती है, जो कि बीस हज़ार वाले saving account का नेम है Indus DG start and second वाला का नेम है इंडस डिलाइट। तो यहाँ पर आप इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जान सकते हैं जब आप व्यू डिटेल पर क्लिक कीजिएगा तो। तो मैंने अच्छे से दोनों को चेक कर लिया है, इसमें से सबसे बेस्ट आपके लिए रहेगा टेन थाउजेंड वाला। इसमें आपको अच्छी फैसिलिटी भी मिल जाएगी। तो इंडस डिलाइट saving account पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कर दीजिएगा उसके बाद से आपको नीचे की साइड आ जाना है। उसके बाद से पूछा जाता है कि आई ऑलरेडी है mobile banking user ID and M PIN, अगर आपके पास है तो यहाँ पर टिक कर देना है, नहीं है तो यहाँ पर आपको बना लेना है। जब आपके अकाउंट ओपन हो जाएगा IndusInd bank में एंड इसकी मोबाइल बैंकिंग ऐप को जो आप इंस्टॉल कीजिएगा तो यहीं आपको user name and password fill करके या फिर एम पिन एंटर करके वहाँ पर लॉगिन हो पाइएगा। तो जो भी अपना डिटेल फिल कीजिएगा उसको याद रखिएगा। सबसे पहले आपको यूजर नेम फिल कर देना है जो कि अवेलेबल होना चाहिए। देन उसके बाद से एम पिन फिल कर देना है, सिक्स डिजिट का ये एम पिन होना चाहिए। उसके बाद से बताया जाता है कि एम पिन को किसी के साथ शेयर नहीं करने के लिए व्हाट्सएप बैंकिंग को Subscribe करें, इसके लिए टिक आउट है एंड उसके बाद से आपको कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देना है। अब आप फोर्थ स्टेप पर आ जाएंगे, ये कंफर्मेशन वाला है। इसमें जो जो अभी तक आपने डिटेल फिल की हुई है ये शो हो जाता है, जैसे कि अकाउंट होल्डर का name, mobile number, email ID और बहुत सारा डिटेल आ जाता है जो भी आपकी पर्सनल डिटेल होती है। उसके बाद से यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन आ जाता है, इसको कि आपको सेलेक्ट कर देना है, यानी कि यहाँ पर आपको एक्सेप्ट का बटन मिल रहा है, इस पर एक्सेप्ट कर दीजिए। उसके बाद से अब आपको फंडिंग करनी है, आप टेन थाउजेंड मिनिमम फंडिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप फंडिंग वाला अमाउंट इंटर कर दीजिएगा एंड जो भी आप फंडिंग करिएगा, जैसे कि दस हज़ार का फंडिंग करें तो इसमें फाइव नाइन्टी का जो डेबिट कार्ड का फ़ी है ये चार्ज कट जाएगा और आपके घर पर आपका जो डेबिट कार्ड है ये आ जाएगा। इस डेबिट कार्ड की बहुत अच्छी अच्छी फैसिलिटी होती है जो मैंने आपको शुरू में बता दिया है। उसके बाद से जब आप फंडिंग कीजिएगा तो यहाँ पर आपको पेमेंट मोड सेलेक्ट करके एंड पेमेंट को कंफर्म कर देना है। जैसे आप पेमेंट कंप्लीट कर दीजिएगा उसके बाद से आपको के वाई सी कंप्लीट करना पड़ेगा, जिसके लिए आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे एंड उसके बाद से आपको अपनी के वाई सी कंप्लीट करनी है एंड देन नेक्स्ट आपका अकाउंट जो है IndusInd bank के अंदर ओपन हो जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से आप IndusInd bank के अंदर अपना एक saving account open कर सकते हैं। मैंने एक पीडीएफ रेडी किया हुआ था, इसी वजह से मैंने आपको अच्छे से बता दिया है कि कैसे अकाउंट ओपन करते हैं। प्रोसेस मैंने नहीं बताया बिकॉज हमारा IndusInd bank में ऑलरेडी अकाउंट है और हमेशा से वीडियो बनाते रहता हूँ, इसी वजह से बार बार अकाउंट न्यू लाना पॉसिबल नहीं है, इस वजह से मैंने एक पीडीएफ बना लिया था। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको IndusInd bank में saving account open करने से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं उसका सोल्यूशन देने की प्रोवाइड करूंगा।
देन अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को Subscribe कर सकते हैं। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। Have a good day.